जोहार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। और आज हम लोग झारखंड के साहित्य व साहित्यकार भाग में अगले साहित्य में जाएंगे और वो है खोरठा एवं पंचपरगनिया साहित्य में। ठीक है, तो हमने पिछले क्लास में नागपुरी साहित्य से संबंधित प्रश्न को देखा है और आज से हम लोग खोरठा साहित्य एवं पंचकर्निया पंचपरगनिया साहित्य से संबंधित हम प्रश्न को देखेंगे। तो बिना किसी देरी के आज के क्लास को शुरू करते हैं। आशा है आप लोगों को यहाँ दिखाई दे रहा होगा। तो हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, खोरठा भाषा के संबंध में किसने लिखा है कि यह भारत की प्राचीनतम लिपि खरोष्ठी से संबंधित है? तो ये जो किसने लिखा है कि ये जो खोरठा भाषा है उसका जो संबंध है वो खरोष्ठी लिपि से है, तो किसने लिखा है? बीपी केसरी ने, केशव कुमार ने, ए के झा ने या प्रफुल्ल कुमार राय ने? तो यह जो कहा है प्राचीनतम भाषा खरोष्ठी लिपि से संबंधित है, तो कहा है ए के झा ने। ठीक है, ये याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, अगले पे चलते हैं हम लोग। Question number two, Bhubaneswar Dutt Sharma किस भाग जे से प्रसिद्ध लेखक है, ये पूछा है। भुवनेश्वर दत्त शर्मा किस भाग से प्रसिद्ध लेखक है? खोरठा से, नागपुरी से? अच्छा, यहाँ पे भाग नहीं होगा, भाषा होगा। ठीक है, किस भाषा से प्रसिद्ध लेखक है? खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, कुड़ुक, किससे संबंधित है? तो वो है ऑप्शन नंबर ए, खोरठा भाषा से। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। खोरठा भाषा में लिखित मेघदूत के लेखक कौन है? जो खोरठा भाषा में एक रचना लिखा गया है मेघदूत, उसके रचनाकार, इसके लेखक कौन है? बीपी केसरी है, भुवनेश्वर दत्त शर्मा है, श्रीनिवास पानुरी है या केशव कुमार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, श्रीनिवास पानुरी। ठीक है, इसका सही जवाब होगा। जो मेघदूत है उसका राइटर का नाम है श्रीनिवास पानुरी। अगला क्वेश्चन, प्रथम खोरठा पत्रिका मातृभाषा की प्रकाशन किसने किया था? ये एक खोरठा पत्रिका है, उसका प्रकाशन किसने किया है? श्रीनिवास पनूरी ने, ए के झा ने, विनोद कुमार ने, फूलचंद महतो ने। तो इसका किसने किया है? Option number A Srinivas Panuri, जिसके राइटर हैं मेघदूत। मेघदूत के जो राइटर हैं श्रीनिवास पनूरी, उन्होंने ही इस मातृभाषा का प्रकाशन किया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से कौन सा गजाधर महतो की कहानी संग्रह है? ये राइटर का नाम है, ठीक है। तो उसका कहानी संग्रह का क्या नाम है? बाल किरण, पुटुस फूल, दिव्य ज्योति या तितकी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी पुटुस फूल। पुटुस फूल करके कहानी का संग्रह लिखा गया है, ठीक है। किसके द्वारा? गजाधर महतो के द्वारा। अगला क्वेश्चन, पथिया डोंगल मछुआ के लेखक कौन है? पथिया डोंगल मछुआ के लेखक कौन है? सुकुमार, शिवनाथ प्रमाणिका, रमणिका गुप्ता, संतोष कुमार महतो। तो इसका सही जवाब है option number D Santosh Kumar Mahato के द्वारा ये रचना लिखा गया, पथिया डोंगल मछुआ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स से आगे सेवन, निम्न में से कौन सी पुस्तक घनपत महतो द्वारा लिखा गया है? घनपत महतो राइटर है, तो उसके द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया है ये पूछा है। बिरसा भगवान, रुसल पुटुस, बोनेक बोल, एक टोकी फूल। तो गणपत महतो के द्वारा लिखा गया है बिरसा भगवान करके एक पुस्तक, ठीक है। अगले पे चलते हैं हम लोग। लुवाटी नामक खोरठा भाषा पत्रिका, ये एक पत्रिका का नाम है, ठीक है, जो खोरठा भाषा में लिखा गया है और इस पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया ये पूछा है। रमणिका गुप्ता के द्वारा, गिरिधारी गोस्वामी के द्वारा, फूलचंद महतो के द्वारा, विनोद कुमार के द्वारा। तो किसके द्वारा किया गया है? लुवाटी गो लुवाटी जो पत्रिका है उसका प्रकाशन किया गया है गिरधारी गोस्वामी, जो खोरठा भाषा से संबंधित है ये पत्रिका।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, अनिल कुमार गोस्वामी के संपादन में किस द्विमासिक पत्रिका का आरंभ हुआ? मतलब द्विमासिक, ठीक है, द्विमासिक पत्रिका का आरंभ किया गया किसके द्वारा? अनिल कुमार गोस्वामी के द्वारा। तो वो कौन पत्रिका है? सोंध माटी है, बोनेक बोल है, मातृभाषा है या सहिया है? तो अनिल कुमार गोस्वामी के द्वारा संपादन किया गया सहिया नामक एक पत्रिका जो द्विमासिक था। अगला क्वेश्चन, जिनगी ठो नामक उपन्यास की रचना किसने की है? ये उपन्यास है जिनगिक ठो नाम का उपन्यास, तो किसके द्वारा किया गया? फूलचंद महतो के द्वारा, चितरंजन महतो के द्वारा, कंचन महतो के द्वारा या सुखदेव महतो के द्वारा? तो इसका किया गया है, रचनाकार है चितरंजन महतो, ठीक है। ये उपन्यास लिखे हैं और वो उपन्यास का नाम है जिनगिक ठो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, मेकामेकी ने मेटमाट, मेकामेकी में मेटमाट, ये पुस्तक का नाम है, उसके राइटर का नाम बताना है, कौन है राइटर? चितरंजन महतो है, शिवनाथ प्रमाणिक है, ए के झा है या श्रीनिवास पानुरी है, कौन है? तो इसका आंसर है ए के झा, ठीक है। ये भी खोरठा भाषा से संबंधित पुस्तक है, ठीक है। अगले पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, पंचपरगनिया भाषा क्षेत्र में शिष्ट साहित्य का आरंभ कवि, आरंभिक कवि का नाम बताना है। स्पेलिंग थोड़ा गलत है। आरंभिक कवि कौन है, किसे माना जाता है पंचपरगनिया भाषा के क्षेत्र में? विनद को, शिवानंद को, रमानंद को, लोकनाथ को, किसे माना जाता है? तो इसे माना जाता है विनंद को पंचपरगनिया क्षेत्र के फर्स्ट कवि के रूप में माना जाता है, ठीक है। अगला, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, छोटा नागपुर ताल मंजरी, ये एक रचना है, साहित्य का नाम है, तो रचना के राइटर कौन है? शिवानंद है, विनोद महतो है, उपेंद्र नाथ सिंह है या विनंद है? तो इसके राइटर कौन है? ऑप्शन नंबर सी, उपेंद्र नाथ सिंह, जिसने छोटा नागपुर तालमंजरी करके पंचपरगनिया भाषा में लिखा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, गौरांग सिंह किस भाषा के कवि है? गौरांग सिंह किस भाषा के कवि है? मुंडारी के, नागपुरी के, खोरठा के या पंचपरगनिया के? तो यहाँ पे हम लोग आज दो चीज़ का देख रहे हैं ना, तो किसका हो सकता है? ये दोनों तो नहीं होगा। तो ये जो गौरंग सिंह है वो पंचपरगनिया भाषा से संबंधित कवि है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, ये आखिरी क्वेश्चन है आज का, खोरठा और पंचपरगनिया से संबंधित। तो निम्न में से किनका गीत पंचपरगनिया क्षेत्र में काफ़ी प्रचलित हुआ है? दीना का, प्रेमानंद का, सृष्टिधर का या विपिन महतो का? तो किसका फेमस हुआ है? तो वो हुआ है दीना का। ठीक है, दीना एक काफ गीतकार है, संगीतकार हैं, जिन्होंने गीत लिखा है पंचपरगनिया क्षेत्र में, वो काफ़ी प्रचलित हुआ है। ठीक है, तो आज हमने देखा खोरठा और पंचपरगनिया साहित्य से संबंधित प्रश्न को, और कल हम लोग फिर अगले साहित्य में जाएंगे, कुरमाली साहित्य में। ठीक है, तो आज के क्लास को यहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं। आप लोग अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान दीजिए। ठीक है, और जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग अच्छे अच्छे वीडियो, नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अभी फ़िलहाल JSSC से संबंधित प्रश्न आप समक्ष, आप सबों के समक्ष लाया जा रहा है, तो आप लोग बने रहिए JK STUDY channel के साथ। ठीक है, तब तक आप लोग अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।